6.3 क्या कह रहा है देखिए, लिखा a long solenoid with a 15 turns per centimetre. हमें नहीं मालूम कि न्यूमेरिकल कैसे लगेगा। क्या गिवन है, स्मॉल एन, क्या लिखा है, 15 टर्न पर सेंटीमीटर लिया है। तो पर सेंटीमीटर करने के लिए क्या करेंगे आप, टर्न पर सेंटीमीटर, तो पर मीटर में करने के लिए क्या करेंगे आप, 100 से ऊपर मल्टी डिवाइड नीचे करेंगे डिनोमिनेटर में ना, तो ये हो जाएगा 1500 टर्न पर मीटर। हमें ये न्यूमेरिकल नहीं आता, बस केवल जो गिवन है वो नोट कर दो, अपने आप आने की संभावनाएं हैं। Have a small loop of area 20 centimetre square, क्या दिया है, एरिया दिया है 20 सेंटीमीटर स्क्वायर। कहाँ 2.0 तो हम भी लिख रहे हैं, हम 20 के बाद बोलने जा रहे थे into ten power minus four metre square, ये एरिया गिवन है। Place inside normal to the axis of solenoid. If the current carried by the solenoid changes steadily from 2 ampere to 4 ampere, मतलब पहले जो करंट I one उसमें फ्लो हो रही थी वो 2 एम्पियर थी और बाद में करंट 4 एम्पियर। स्टेडली का मतलब होता है कि जो ग्रोथ ऑफ करंट है वो यूनिफॉर्म है, ठीक है। ये नहीं कि अगर एक सेकंड में वो 1 एम्पियर हुई तो आगे आधे सेकंड में ही वो 2 एम्पियर 4 एम्पियर हो गई। जैसे 2 एम्पियर थी, 2 से 3 एम्पियर कुछ समय में हुई, उतना ही समय में 3 से 4 एम्पियर हुई, ठीक है। इन 0.1 सेकेंड जो टाइम डिफरेंस है डेल्टा टी है वो 0.1 सेकेंड। अभी भी हमको नहीं मालूम कैसे लगेगा, बस हम लिखे जा रहे हैं। What is the induced voltage in the loop while the current is changing? Induced voltage कितना होगा? ये कहे क्या रहे हैं, पहले समझ में आया बात? कह ये रहे हैं कि एक सोलेनाइड है, समझ में आई बात? इधर देखो, इसके अंदर एक लूप रखा हुआ है, इसके अंदर एक लूप रखा हुआ है, और लूप के बारे में कहा क्या गया है कि लूप है normal to the axis of solenoid. ये एक्स है, एक्सिस है और उसके नॉर्मली ऐसे रखा है, यानी ये एक्सिस ऐसे इसके परपेंडिकुलर एंट्री कर रहा है, ठीक है। अगर लूप के परपेंडिकुलर एंट्री कर रहा है तो मैग्नेटिक फील्ड जो लूप के साथ एंगल बना रहा है वो क्या लिखा जाएगा, थीटा कितना लिया जाएगा, मतलब इसके ऐसे रखा हुआ है, ये, ये एक्सिस है ना इसकी, तो ये लूप हुआ, ये इसके नॉर्मल रखा हुआ है, तो ये जो थीटा लिया जाएगा कितना लिया जाएगा, जीरो, क्योंकि ये लूप, ये इसका लूप का एरिया वेक्टर, ठीक है, और यही मैग्नेटिक फील्ड, तो थीटा यहाँ क्या लिया जाएगा, जरूरत थीटा की है नहीं लेकिन है, ठीक है। तो जब इसमें करंट फ्लो हो रही थी इसमें, तो मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट हो रहा है। तो किसी भी लूप में, किसी भी सोलेनाइड में अगर करंट फ्लो होती है तो मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला क्या होता है, म्यू नॉट एन आई, ठीक है। लेकिन हो क्या रहा है, करंट चेंज हो रही है तो मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू भी चेंज हो रही है। तो बस जब मैग्नेटिक फील्ड चेंज होगा तो वही चेंज ये सेंस करेगा, ठीक है, ये सेंस करेगा तो ये इसको अपोज करने की कोशिश करेगा। ये कॉइल क्या करेगी, ये कॉइल जो है ना, ये रखी है सोलेनाइड के अंदर और इसके अंदर से मैग्नेटिक लाइंस गुजर रही हैं, वो चेंज हो रही हैं, तो ये इसको अपोज कर रहा है, गुस्सा रहा है, हैं काहे चेंज कर रहे हो, तो उसको अपोज करने से क्या कर रहा है, ये अपोजिट डायरेक्शन में एक ईएमएफ इंड्यूस कर रहा है, उसी को आपको निकालना है। समझ में बात नहीं आई है? तो अब न्यूमेरिकल का लॉजिक तो समझ में आ गया, क्योंकि न्यूमेरिकल को पहले आप समझिए पूछ क्या रहा है। तो ई बराबर क्या होता है, minus delta phi B upon delta T, ये होता है। एन क्यों नहीं लिखा, एन किसके लिए यूज होता है, जिस कॉइल में फ्लक्स गुजर रहा है उस कॉइल के बारे में बात कर रहे हैं। तो जो कॉइल रखी हुई है ना सोलेनाइड के अंदर, उसमें नंबर ऑफ टर्न्स कितने दिए हुए हैं, उसमें तो एक ही है ना। सोलेनाइड की बात अलग है, सोलेनाइड जो मैग्नेटिक फील्ड बना रहा है उसकी बात अलग है। तो माइनस डेल्टा फाइव बी को क्या लिख सकते हैं, B A upon delta T. यहाँ चेंज कौन हो रहा है, बी चेंज हो रहा है, ए चेंज हो रहा है। कभी कभी क्या करते हैं, ये कहेंगे मैग्नेटिक फील्ड में रखा हुआ है और कॉइल श्रिंक हो रही है, चौड़ी हो रही है, ऐसे श्रिंक श्रिंक हो रही है, कौन चेंज हो रहा है, ये ध्यान रखिएगा क्या बोल रहा है। तो हमने क्या किया, ए अलग कर लिया और डेल्टा बी को क्या लिखेंगे, mu naught N I upon delta T. अब म्यू नॉट एन आई में चेंज कौन हो रहा है, आई चेंज हो रहा है, तो आएगा minus A into mu naught into N into delta I upon delta T. ये इंड्यूस्ड ईएमएफ हो गया। माइनस साइन क्या इंडिकेट करता है, तो आप यहाँ पर बाद में क्या करेंगे, ई का आप मॉड निकालेंगे, A into mu naught into N into D I upon या delta I upon delta T कर दो, delta I upon delta T, यहाँ तक पहुंचिए, फिर वैल्यू रखी जाए। अब रख दीजिए वैल्यू यहाँ पर, ई इज इक्वल टू क्या होगा, सुनिए ध्यान से, ए क्या रखेंगे आप, व्हाट इज ए, एम्पियर नहीं है ये, ए कितना है, two into ten to power minus four into mu naught की वैल्यू क्या होती है, four pi into ten power minus seven, तो four pi into ten to power minus seven into N कितना है, पंद्रह सौ, पंद्रह सौ इंटू डेल्टा आई कितना है, दो, तो दो हो गया, अपान डेल्टा टी कितना है, जीरो पॉइंट वन, ठीक है। अब वैल्यू रख दीजिए उठा करके और कैलकुलेट कर दीजिए। अब वैल्यू अब चार दूनी आठ दूनी दस, क्या, क्या बोल रहा हूँ, चार दूनी आठ दूनी सोलह, ये हो गया, सोलह इंटू ये पंद्रह सौ हो गया है ना, और इंटू थ्री पॉइंट वन फोर हो गया, इंटू टेन टू पावर देखिए यहाँ पर माइनस सात माइनस ग्यारह हो गया, और ये ऊपर जाएगा ना प्लस का वन हो गया, मल्टीप्लाई कर लोगे ना, अब वैल्यू कैलकुलेट करिए अपने आप, हम डायरेक्ट लिखे दे रहे हैं, seven point five into ten power minus six, seven point five into ten power minus six volt, ये राउंड अप किया गया है वैल्यू, ठीक है। तो ये आपका ई की वैल्यू हो गई, नोट करिए।